नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का top 25 current affairs quiz में। ये दोस्तों आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम October मंथ के जो भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे और अपकमिंग एग्जाम से एग्जाम्स में इससे क्वेश्चंस आने की पूरी पूरी संभावना है। लगभग 200 क्वेश्चंस आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। इस वीडियो से आपके October मंथ के current affairs का रिवीजन बहुत अच्छे से हो जाएगा। इसके साथ ही अगर आपको October मंथ के current affairs की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा Telegram channel top 25 current affairs quiz को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप माइंड मैप के साथ current affairs के क्वेश्चंस का वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारी playlist top 25 current affairs quiz को फॉलो कर सकते हैं, जहां पे आपको सीक्वेंस के साथ डेट वाइज सभी वीडियोस मिल जाएंगे। 17 अक्टूबर के बाद जो भी वीडियोज है उसमें माइंड मैप के साथ current affairs के क्वेश्चंस का डिस्कशन किया गया है और आगे आने वाली वीडियो में भी हम आपको माइंड मैप के साथ ही current affairs के क्वेश्चंस प्रोवाइड करेंगे। अगर आपने अभी तक माइंड मैप नहीं देखा है तो आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज मिस कर रहे हैं दोस्तों। माइंड मैप आप लोग के लिए बहुत यूजफुल है। माइंड मैप को आप लोग के लिए डिजाइन इस प्रकार से किया जाता है कि आप लोग को current affairs के बड़े बड़े पीडीएफ्स और पैराग्राफ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती है। उसमें जो भी इंपॉर्टेंट पार्ट है उसे माइंड मैप में छोटे छोटे पॉइंट्स के थ्रू कवर कर लिया जाता है। और माइंड मैप का डिजाइन इस प्रकार से है कि आपको current affairs के क्वेश्चंस कैच करने में और उन्हें याद करने में बहुत ही आसानी होती है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो के लास्ट में मैं कुछ क्वेश्चंस आप लोग के लिए छोड़ूंगा। अगर आपने पूरे मंथ के current affairs अच्छे से पढ़े हैं तो उनके आंसर्स आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिख कर जाइएगा। तो सबसे पहले हम स्पोर्ट्स न्यूज से रिलेटेड क्वेश्चंस को कवर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month किसे उनकी संबंधित श्रेणियों के लिए नामित किया गया था? तो सितंबर 2023 के लिए ICC players of the month Shubman Gill और चामरी अतापत्तू को उनकी संबंधित श्रेणियों के लिए नामित किया गया था। इसमें से शुभमन गिल जो कि एक भारतीय खिलाड़ी है, उन्हें पुरुषों की श्रेणी में ICC players of the month नामित किया गया था और चामरी अतापत्तू एक श्रीलंकन खिलाड़ी है जिन्होंने महिलाओं की श्रेणी में ICC players of the month नामित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इटली में फाइड वर्ल्ड जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 किसने जीती और यह खिताब हासिल करने वाले वह पहले भारतीय बने? तो इटली में फाइड वर्ल्ड जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 रौनक साधवानी ने जीती और यह खिताब हासिल करने वाले वो पहले भारतीय बने हैं। तो option B Raunak Sadhwani is the answer. Third question देखते हैं, 128 साल बाद ओलंपिक में क्रिकेट की वापसी कब होगी? तो 128 साल बाद ओलंपिक में क्रिकेट की वापसी 2028 में होगी, जब लॉस एंजलिस में ओलंपिक ऑर्गेनाइज किया जाएगा। तो option B 2028 is the answer. Question number fourth है अब, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी ने मुंबई, भारत में अपने 141वें सत्र के दौरान कितने नए सदस्यों को मंजूरी दी? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने मुंबई, भारत में अपने 141वें सत्र के दौरान आठ सदस्यों को, आठ नए सदस्यों को सॉरी मंजूरी दी है। तो option B eight is the answer. Question number fifth है अब 2023 एशियाई खेलों में महिलाओं की 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो 2023 एशियाई खेलों में महिलाओं की 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन स्पर्धा में स्वर्ण पदक शिफ्ट कौर शर्मा ने जीता। Option C Sift Kaur Sharma is the answer. Question number six है 2023 एशियाई खेलों में महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो 2023 एशियाई खेलों में महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल व्यक्तिगत स्पर्धा में पलक गुलिया ने, ऑप्शन ए पलक गुलिया ने स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, एशियाई खेल 2023 में मिक्स्ड डबल्स टेनिस में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो एशियाई खेल 2023 में मिक्स्ड डबल टेनिस में स्वर्ण पदक रोहन बोपन्ना एंड ऋतुजा भोसले ने जीता है। रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले ने Chinese player Sung Hao Huang और एन शुआ लियांग को हराकर स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर एट है अब, सैफ अंडर 19 फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब भारत ने किस देश की फुटबॉल टीम को हराकर जीता? तो सैफ अंडर 19 फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब भारत ने नेपाल की फुटबॉल टीम को हराकर जीता है। Option C Nepal is the answer. Question number ninth है अब, एशियाई खेल 2022 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल तीन पी स्पर्धा में किस भारतीय टीम ने स्वर्ण पदक जीता? तो एशियाई खेल 2022 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल तीन पी स्पर्धा में ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर, स्वप्निल कुसाले और अखिल सियोरन की टीम ने स्वर्ण पदक जीता है। Option D Aishwarya Pratap Singh Tomar, Swapnil Kusale and Akhil Sheoran is the answer. Tenth question है, हांगझो में एशियाई खेलों में वुशु में भारत का पहला रजत पदक किसने जीता? तो हांगझो की में एशियाई खेलों में वुशु में भारत का पहला रजत पदक रोशिबिना देवी नाओरेम ने जीता। Option B Roshibina Devi Naorem is the answer. Eleventh question देखते हैं, मोटो जीपी भारत 2023 किसने जीता? तो मोटो जीपी भारत मार्को बेज्जेच्ची ने जीता। Option C Marco Bezzecchi is the answer. Twelfth question है, आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के लिए मेंटर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के लिए मेंटर अजय जडेजा को नियुक्त किया गया है। Option D Ajay Jadeja is the answer. Question number thirteen है, सैफ अंडर 19 चैंपियनशिप 2023 किसने जीती? तो सैफ अंडर 19 चैंपियनशिप 2023 भारत ने जीती है। Option D India is the answer.
फोर्टीन क्वेश्चन है, सौराष्ट्र को एक सौ रनों से हराकर 2023 से 24 ईरानी कप किस टीम ने जीता? तो सौराष्ट्र को 175 रनों से हराकर 2023 से 24 Irani cup rest of India team ने जीता है। Option C rest of India is the answer. Question number fifteen देखते हैं, एशियाई खेल 2023 में पुरुषों की भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो एशियाई खेल 2023 में पुरुषों की भाला फेंक प्रतियोगिता में नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है अब, एशियाई खेलों में पुरुषों के 3000 मीटर स्टीपल चेस में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? तो एशियाई खेलों में पुरुषों के 3000 मीटर स्टेपल चीज में, स्टीपल चेज में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय अविनाश मुकुंद साबले हैं। Option A Avinash Mukund Sable is the answer. Question number seventeen है अब, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी द्वारा 2023 क्रिकेट विश्व कप के लिए ग्लोबल एम्बेसडर किसे नामित किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी द्वारा 2023 क्रिकेट विश्व कप के लिए ग्लोबल एम्बेसडर सचिन तेंदुलकर को नामित किया गया है। Option B Sachin Tendulkar is the answer. Question number eighteen है, ओडीआई विश्व कप में सबसे तेज 1000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने? तो ओडीआई विश्व कप में सबसे तेज 1000 रन बनाने वाले बल्लेबाज डेविड वार्नर बने। Option B David Warner is the answer. Question number nineteen, 2023 में कतर ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती? तो 2023 में Qatar grand, Qatar grand prix Max Verstappen, Verstappen ने जीती। Option C Max Verstappen is the answer. Question number twenty है, प्रो कबड्डी लीग नीलामी के इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने? तो प्रो कबड्डी लीग नीलामी के इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी मोहम्मद रेजा शरलोई चियाने बने। Option A Mohammad Reza Sharloui Chiyaneh is the answer. 21 question देखते हैं, यू नाइनटीन लड़कियों की राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप किसने जीती? तो यू नाइनटीन लड़कियों की राष्ट्रीय चैंपियनशिप, शतरंज चैंपियनशिप सुभी गुप्ता ने जीती है। Option D Subhi Gupta is the answer. Question number 22 है, 2023 शिकागो मैराथन में विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया? तो 2023 शिकागो मैराथन में विश्व रिकॉर्ड केल्विन किप्टम ने बनाया है। Option C Kelvin Kiptum is the answer. Question number 23 है अब, फाइड वर्ल्ड जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? तो FIDE world junior rapid शतरंज चैंपियनशिप 2023 का खिताब रौनक साधवानी ने जीता। Option D Raunak Sadhwani is the answer of this question. Question number 24, विश्व बैडमिंटन रैंकिंग में पहली रैंक हासिल करने वाली पहली भारतीय युगल जोड़ी कौन सी है? तो विश्व बैडमिंटन रैंकिंग में पहली रैंक हासिल करने वाली पहली भारतीय युगल जोड़ी है सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी। Option D Satwik Sairaj Rankireddy and Chirag Shetty is the answer. Question number 25, अब अपॉइंटमेंट्स एंड रेजिग्नेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है।
भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क में के चौदहवें निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के चौदहवें निदेशक के रूप में अजीत कुमार मोहंती को नियुक्त किया गया है। Option C, Ajit Kumar Mohanty is the answer. Question number twenty five देखते हैं अब। अपॉइंटमेंट्स एंड रेजिग्नेशन से रिलेटेड क्वेश्चन से हम आगे। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क के चौदहवें निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भाभा परमाणु अनुसंधान अनुसंधान केंद्र बार्क के चौदहवें निदेशक के रूप में विवेक भाषिन को नियुक्त किया गया है। Option D, Vivek Bhasin is the answer. Question number twenty six, Tata advance system limited के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के नए चेयरमैन के रूप में बनमाली अग्रवाल को नियुक्त किया गया है। Option D, Banmali Agrawal is the answer. Question number twenty seven है, भारत में जापानी परिधान परिधान रिटेलर यूनिक्लो के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत में जापानी परिधान रिटेलर यूनिक्लो के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में कैटरीना कैफ को नियुक्त किया गया है। Option C, Katrina Kaif is the answer of this question. Question number twenty eight है, भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे एक वर्ष कार्यकाल विस्तार दिया गया? तो भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर के रूप में एम राजेश्वर राव को एक साल के लिए कार्य कार्यकाल विस्तार दिया गया है। तो option D, M Rajeshwar Rao is the answer. Question number twenty nine, Intel India के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में इंटेल इंडिया के अध्यक्ष के रूप में गोकुल सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया है। Option B, Gokul Subramaniam is the answer. Question number thirty देखते हैं। नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है और हाल ही में उनका कार्यकाल 25 मार्च 2024 से आगे बढ़ाकर 19 नवंबर 2025 कर दिया गया है। था तो नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड के सीईओ के रूप में पीयूष गोयल को नियुक्त किया गया है और हाल ही में उनका कार्यकाल 25 मार्च 2024 से आगे बढ़ाकर 19 नवंबर 2025 कर दिया गया है। तो option D, Piyush Goyal is the answer of this question. Question number thirty one देखते हैं अब। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है और इससे पहले फरवरी 2016 के से जनवरी 2022 तक गुजरात लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। तो संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में हाल ही में दिनेश दास को, डॉक्टर दिनेश दास को नियुक्त किया गया है और इससे पहले फरवरी 2016 से जनवरी 2022 तक गुजरात लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में भी ये कार्यरत थे। तो option D, doctor Dinesh Das is the answer. Question number thirty two देखते हैं।
अभिक सरकार की जगह press trust of India board के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो अभिक सरकार की जगह press trust of India board के अध्यक्ष के रूप में के एन संत कुमार को चुना गया है। Option D K N Sant Kumar is the answer. आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है। हाल ही में वाइस एडमिरल संजय महिंद्रू की जगह नौसेना के उप प्रमुख की भूमिका किसने संभाली? तो हाल ही में वाइस एडमिरल संजय महिंद्रू की जगह नौसेना के उप प्रमुख की भूमिका वाइस एडमिरल तरुण सोबती ने संभाली है। Option D vice admiral Tarun Sobti is the answer. Question number thirty four देखते हैं अब। लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी की जगह सीमा सड़क संगठन के 28वें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी की जगह सीमा सड़क संगठन के 28वें महानिदेशक के रूप में लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन को नियुक्त किया गया है। Option C lieutenant general Raghu Srinivasan is the answer. Question number thirty five है, आईसीसी विश्व क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए वैश्विक राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए वैश्विक राजदूत के रूप में सचिन तेंदुलकर को नियुक्त किया गया है। Option C Sachin Tendulkar is the answer of this question. Question number thirty six है अब, भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के अध्यक्ष के रूप में सौगता गुप्ता को नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखेंगे अब, AMFI association of mutual funds in India के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो association of mutual funds in India के अध्यक्ष के रूप में नवनीत मुनोत को चुना गया है। Option A Navneet Munot is the answer. Question number thirty eight है, हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ मॉरिशस के प्रबंध निदेशक और सीईओ के पद से किसने इस्तीफा दे दिया है? तो हाल ही में बैंक ऑफ मॉरिशस के प्रबंध निदेशक और सीईओ के पद से सिद्धार्थ राठ ने इस्तीफा दे दिया है। Option A Siddharth Rath is the answer. Question number thirty nine है, सलीम गंगाधरन की जगह साउथ इंडियन बैंक के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सलीम गंगाधरन की जगह साउथ इंडियन बैंक के नए चेयरमैन के रूप में विजय कुरियन को नियुक्त किया गया है। Option B Vijay Kurian is the answer. Question number forty है, हाल ही में डॉक्टर ललित कनोडिया की जगह Indo American chamber of commerce के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार संभाला? तो हाल ही में ललित कनोडिया की जगह Indo American chambers of commerce के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में पंकज बोरा ने पदभार संभाला है। Option B Pankaj Bohra is the answer of this question. Question number forty one देखते हैं, हाल ही में लॉरियस स्पोर्ट्स का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो लॉरियस स्पोर्ट्स का हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा को बनाया गया है।
भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसका कार्यकाल अगस्त 2024 तक बढ़ाया गया है? तो भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष के रूप में अमित झिंगरान का कार्यकाल 2024 तक बढ़ाया गया है। Option B Amit Jhingran is the answer. Question number 43 है, एमसीसी की विश्व क्रिकेट समिति के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एमसीसी की विश्व कप क्रिकेट समिति के नए अध्यक्ष के रूप में कुमार संगकारा को नियुक्त किया गया है। Option C Kumar Sangakkara is the answer. Question number forty fourth है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर्थ है, इंद्रमणि पांडे की जगह संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इंद्रमणि पांडे की जगह संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत के रूप में अरिंदम बख्शी को नियुक्त किया गया है। Option D Arindam Bagchi is the answer. Question number forty fifth देखते हैं, इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन आईडीएफ के बोर्ड के लिए किसे चुना गया है? तो इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन आईडीएफ के बोर्ड के लिए डॉक्टर मिनेश शाह को चुना गया है। Option B doctor Minesh Shah is the answer. Question number forty six है, प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर के के रूप में मोहम्मद शामी अहमद को नियुक्त किया गया है। भारतीय खिलाड़ी मोहम्मद शामी अहमद को प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवेंथ, आवास और शहरी विकास निगम लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आवास और शहरी विकास निगम लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में संजय कुलश्रेष्ठ को नियुक्त किया गया है। Option D Sanjay Kulshrestha is the answer. Question number forty nine, Indo American chamber of commerce IAACC के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो Indo American chamber of commerce के राष्ट्रीय अध्यक्ष पंकज बोहरा बने हैं। Option C Pankaj Bohra is the answer. Question number forty nine देखते हैं। अब अवार्ड्स एंड ऑनर्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। World leader for peace and security award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो world leader for peace and security award 2023 से माता अमृतानंदमयी देवी को सम्मानित किया गया है। Option A Mata Amritanandamayi Devi is the answer. Question number 50 है, 2023 के दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो 2023 के दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से वाहिदा रहमान को सम्मानित किया जाएगा। Option B Waheeda Rehman is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, पश्चिम बंगाल के किस गांव को भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का खिताब दिया गया? तो पश्चिम बंगाल के किरीटेश्वरी गांव को भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का खिताब दिया गया। Option D Kiriteshwari is the answer. Question number 52 है, गणित में 2023 का शास्त्र रामानुजन पुरस्कार किसे दिया गया? तो गणित में 2023 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार रुइक सियांग जैंग को दिया गया। Ruixiang Zhang, option A is the answer.
अब क्वेश्चन नंबर 53 है। <coughs> सॉरी, कनाडा इंडिया फाउंडेशन द्वारा प्रतिवर्ष प्रदान किया जाने वाला ग्लोबल इंडिया अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली महिला को, कौन बनी? तो कनाडा इंडिया फाउंडेशन द्वारा प्रतिवर्ष प्रदान किए जाने वाले वाला ग्लोबल इंडियन अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली महिला बनी है Sudha Murty. Option A Sudha Murty is the answer. Question number 54, भारतीय मूल के प्रोफेसर कौन है जिन्हें जलवायु परिवर्तन अनुसंधान के लिए डच स्पोनेजा, स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो भारतीय मूल के प्रोफेसर हैं doctor Jyoti, Joyeeta Gupta. Option A doctor Joyeeta Gupta भारतीय मूल के प्रोफेसर हैं वो, जिन्हें जलवायु परिवर्तन अनुसंधान के लिए डच स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 55 है, 2023 में नोबेल शांति पुरस्कार किसे दिया गया था? तो 2023 में नोबेल शांति पुरस्कार नार्जेस मोहम्मदी को दिया गया। Option B Narges Mohammadi is the answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 56, भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किस 2023 किससे, किसने जीता? तो भौतिकी का नोबेल पुरस्कार 2023 जो है वो Pierre Agostini, Ferenc Krausz and N A L L'Huillier ने जीता। भौतिकी का नोबेल पुरस्कार 2023 Pierre Agostini, Ferenc Krausz and N A L L'Huillier ने जीता है। Option A is the answer. Question number 57 है, वर्ष 2023 के लिए मणिपुरी भाषा में साहित्य अकादमी के बाल साहित्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो वर्ष 2023 में के लिए मणिपुरी भाषा के साहित्य अकादमी के बाल साहित्य पुरस्कार से दिलीप नोंगमाइथेम को सम्मानित किया गया है। Option C Dilip Nongmaithem is the answer. अब क्वेश्चन नंबर 58 है, किस फिल्म ने 2023 के कांस वर्ल्ड फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ एक्शन फिल्म का पुरस्कार जीता? तो हाल ही में द सर्वाइवर फिल्म ने 2023 के कांस वर्ल्ड फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ एक्शन फिल्म का पुरस्कार जीता है। Option D the survivor is the answer है। क्वेश्चन नंबर 59 है, महिला नेताओं को सशक्त बनाने के लिए एक प्रतियोगिता जीतने के बाद भारत में एक दिन के ब्रिटेन के उच्चायुक्त कौन बने? तो महिला नेताओं को सशक्त बनाने के लिए एक प्रतियोगिता जीतने के बाद भारत में एक दिन के लिए ब्रिटेन के उच्चायुक्त श्रेया धर्मराजन बने हैं। Option D Shreya Dharmarajan is the answer. Question number 60, petroleum और प्राकृतिक गैस मंत्रालय से वित्तीय वर्ष 2022 से 23 के लिए किस कंपनी को बेस्ट इनोवेशन इन रिफाइनरी का पुरस्कार मिला? तो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय से वित्तीय वर्ष 2022 से 23 के लिए Mangalore refinery and petrochemicals limited company को बेस्ट इनोवेशन इन रिफाइनरी का पुरस्कार मिला है। Option D Mangalore refinery and petrochemicals limited is the answer.
Question number sixty one है, हाल ही में सत्यजीत रे लाइफ टाइम फ़िल्म पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो हाल ही में सत्यजीत रे लाइफ टाइम फ़िल्म पुरस्कार से माइकल डॉगलास को सम्मानित किया जाएगा। Option C, Michael Douglas is the answer. Question number sixty two, राष्ट्रीय किशोर कुमार पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया जाएगा? तो अब राष्ट्रीय किशोर कुमार, कुमार पुरस्कार 2022 जो है वो धर्मेंद्र देओल को प्रदान किया जाएगा। Option B Dharmendra Deol is the answer. Question number sixty three, Goa में चौवनवे अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म समारोह में Satyajit Ray excellence in film life time award से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो अभी ये क्वेश्चन हमने ऊपर ही देखा है कि गोवा में चौवनवे अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म समारोह में Satyajit Ray excellence in film life time award से माइकल डॉगलास को सम्मानित किया जाएगा। Option C Michael Douglas is the answer. Question number sixty four है अब, तमिल में लिखे गए उनके संस्मरण सूर्यवासमम वामसम के लिए 2022 में किस लेखक को कार्यकर्ता और कार्यकर्ता को बत्तीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो तमिल में लिखे गए उनके संस्मरण सूर्यवांशम के लिए 2022 में शिव शंकरी को, जो कि एक लेखक है, उन्हें बत्तीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है। Option D Shiv Shankari is the answer. Question number sixty five है, हाल ही में आपदा प्रबंधन में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में आपदा प्रबंधन में प्रबंधन में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से रैक लिमिटेड को सम्मानित किया गया है। Option D REC limited is the answer. Question number sixty six, अब इनॉग्रेशन से रिलेटेड न्यूज़ है। किस मंत्री ने दिल्ली के कर्तव्य पथ पर भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus की को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तो हाल ही में हरदीप सिंह पुरी ने दिल्ली के कर्तव्य पथ पर भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। Option D Hardeep Singh Puri is the answer. Question number sixty seven है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश में कितने अटल आवासीय विद्यालय का उद्घाटन करेंगे? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वो उत्तर प्रदेश में 16 आवासीय विद्यालय का, अटल आवासीय विद्यालय का उद्घाटन करेंगे। Option B 16 is the answer. Question number 68 है, हिंडन एयरबस गाजियाबाद में भारत ड्रोन शक्ति 2023 प्रदर्शनी का उद्घाटन किसने किया? तो हिंडन एयरबस गाजियाबाद में भारत ड्रोन शक्ति 2023 प्रदर्शनी का उद्घाटन राजनाथ सिंह ने किया है। Option B Rajnath Singh is the answer. Question number 69, अंतर्राष्ट्रीय वकीलों के सम्मेलन 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो अंतर्राष्ट्रीय वकीलों के सम्मेलन 2023 का उद्घाटन न्यू दिल्ली में किया गया था। Option B, New Delhi is the answer. Question number seventy है, हाल ही में राजस्थान के किस शहर में गांधी वाटिका का उद्घाटन किया गया है? तो हाल ही में राजस्थान के जयपुर शहर में गांधी वाटिका का उद्घाटन किया गया है। Option C, Gandhi Vatika is the answer. Question number seventy one, प्रधानमंत्री मोदी द्वारा देश का पहला हाईटेक खेल विकलांग व्यक्तियों के लिए प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश का पहला हाईटेक खेल विकलांग व्यक्तियों के लिए प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन ग्वालियर में किया गया था। Option C, Gwalior is the answer. Question number seventy two देखते हैं, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में रामागुंडम एनटीपीसी परियोजना का उद्घाटन किया? तो हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने तेलंगाना राज्य में रामागुंडम एनटीपीसी परियोजना का उद्घाटन किया है। Option B, Telangana is the answer. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 73 है, हाल ही में मुंबई में खादी और ग्रामोद्योग द्वारा आयोजित खादी महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? तो हाल ही में मुंबई में खादी और ग्रामोद्योग द्वारा आयोजित खादी महोत्सव का उद्घाटन नारायण राणे ने किया है। Option B, Narayan Rane is the answer. Question number seventy fourth है, केंद्रीय जनजाति मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने किस शहर में आदि महोत्सव राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव का उद्घाटन किया? तो केंद्रीय जनजाति मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने जमशेदपुर, झारखंड के जमशेदपुर शहर में आदि महोत्सव राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव का उद्घाटन किया। Option A, Jamshedpur Jharkhand is the answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 75 है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा एक सौ इकतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र का उद्घाटन किया? तो हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने एक सौ इकतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र का उद्घाटन मुंबई में किया है। Option A, Mumbai is the answer. Question number 76 है अब, नागालैंड के पहले medical college Nagaland institute of medical science and research का उद्घाटन किसने किया? तो नागालैंड के पहले medical college Nagaland institute of medical science and research का उद्घाटन डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने किया है। Option D, doctor Mansukh Mandaviya is the answer. Question number 77 है, एक आधिकारिक यात्रा के दौरान वियतनाम के हो ची मिन शहर के ताओदान पार्क में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किसने किया? तो एक आधिकारिक यात्रा के दौरान डॉक्टर एस जयशंकर ने वियतनाम के हो ची मिन शहर के ताओदान पार्क में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया। Option D doctor S Jaishankar is the answer. अगला क्वेश्चन है, अब web and app and web portal से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 78 है जिसमें किस मुख्यमंत्री ने उत्तराखंड युवा महोत्सव 2023 में रोज़गार प्रयाग पोर्टल लॉन्च किया? तो हाल ही में पुष्कर सिंह धामी ने, जो कि उत्तराखंड के मंत्री हैं, उन्होंने युवा महोत्सव 2023 में रोज़गार प्रयाग पोर्टल लॉन्च किया है। Option C Pushkar Singh Dhami is the answer. Question number 79 है, अब इन्वायरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। पेटा ट्रेवल मार्ट 2023 की मेजबानी पर्यावरण मंत्रालय कहाँ करेगा? यहाँ पेटा का फुल फॉर्म है पैसिफिक एशियन ट्रेवल एसोसिएशन। तो पैसिफिक एशियन ट्रेवल एसोसिएशन का 2023 की मेजबानी पर्यावरण मंत्रालय कहाँ करेगा? तो इसका आंसर है Delhi. Option A Delhi is the answer. अब गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर 80 है जिसमें हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री ग्रामीण आवास न्याय योजना की शुरुआत की गई? तो हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा मुख्यमंत्री ग्रामीण आवास न्याय योजना की शुरुआत की गई है। Option B Chhattisgarh is the answer. Question number 81 है, हाल ही में सरकार ने उज्ज्वला योजना के तहत सब्सिडी बढ़ाकर कितने रुपए प्रति सिलेंडर कर दी है? तो हाल ही में सरकार ने उज्ज्वला योजना के तहत सब्सिडी बढ़ाकर तीन सौ रुपए प्रति सिलेंडर कर दी है। Option A three hundred is the answer. अब क्वेश्चन नंबर 82 है, हाल ही में अनाथ बच्चों के लिए योजना बनाने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तो हाल ही में अनाथ अनाथ बच्चों के लिए पहला योजना बनाने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना है। Option D Himachal Pradesh is the answer. अब इंटरनेशनल न्यूज़ है कुछ। उत्तरी अमेरिका में अनावरण होने वाले सबसे बड़े बड़ी अंबेडकर प्रतिमा का नाम क्या है? तो उत्तरी अमेरिका में अनावरण होने वाली सबसे बड़ी उत्तरी अंबेडकर प्रतिमा का नाम है Statue of Equality. Option C Statue of Equality is the. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84, हाल ही में किस देश ने दक्षिण पूर्व एशिया की पहली हाई स्पीड रेलवे परियोजना वोश नाम से शुरू की है? तो हाल ही में इंडोनेशिया देश ने दक्षिण पूर्व एशिया की पहली हाई स्पीड रेलवे परियोजना वोश नाम से शुरू की है। Option B Indonesia is the answer. 85 question number है अब, Pacific Asia Travel Association Travel Mart 2023 का छियालीसवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया? तो Pacific Asia Travel Association PATA का पेटा ट्रेवल मार्ट 2023 का छियालीसवां संस्करण जो है वो न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज की, आयोजित किया गया है। तो option C New Delhi is the answer of this question. Question number 86 देखते हैं अब।
हाल ही में मोहम्मद मुइज्जू को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? तो हाल ही में मोहम्मद मुइज्जू को मालदीव्स का राष्ट्रपति चुना गया है। Option D Maldives. Question number eighty seven है, चर्चित वल्कन 2020 प्रोजेक्ट का संबंध किस देश से है? तो चर्चित वल्कन 2020 प्रोजेक्ट का संबंध यूनाइटेड किंगडम से है। Option C United Kingdom is the answer. Question number 88 है, हाल ही में जाम्बिया में पुरातत्ववादियों, पुरातत्वविदों के द्वारा कौन सी महत्वपूर्ण खोज की गई है? तो हाल ही में जाम्बिया में पुरातत्वविदों द्वारा यह खोज की गई, मतलब दुनिया का सबसे पुराना वुडन स्ट्रक्चर खोजा गया है। Option D the world's oldest non wooden structure is the answer. Question number 89 है अब, बैप्स स्वामीनारायण अक्षरधाम की महत्वपूर्ण विशेषता क्या है जिसका उद्घाटन 8 अक्टूबर को न्यू जर्सी में किया गया है? तो बैप्स स्वामीनारायण मंदिर अक्षरधाम की महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि ये पत, केवल पत्थर से बनाया गया दुनिया का सबसे बड़ा इलिप्टिकल शेप का गुंबद है। Option D it houses the largest elliptical dome of traditional stone architecture. आगे बढ़ते हैं, बैंकिंग एंड रिपोर्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है हम। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत की 40वीं रैंक है। Option C fortieth rank is the बोल दिया। क्वेश्चन नंबर 91 है, आईएमडी द्वारा प्रकाशित 2023 वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में भारत का स्थान क्या स्थान है? तो आईएमडी द्वारा प्रकाशित 2023 वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में भारत का स्थान छप्पनवा है। Option C fifty six rank is the answer. Question number 92 है, टाइम्स हायर एजुकेशन की वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में इक्यानवे भारतीय विश्वविद्यालयों में किस भारतीय संस्थान ने शीर्ष स्थान हासिल किया? तो टाइम्स हायर एजुकेशन की world junior world university ranking 2024 में इक्यानवे भारतीय विश्वविद्यालयों में IISc Bangalore, Indore institute of Bangalore ने शीर्ष स्थान हासिल किया है। Option C IISc Bangalore is the answer. अगला क्वेश्चन है 93, 2023 के लिए ओकला के स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो 2023 के लिए ओकला के स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स में भारत की फोर्टी सेवेंथ रैंक है। Option C forty seventh rank is the answer. Question number ninety fourth है अब, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक चालीसवीं। Option C fortieth rank is the answer.
Question number 95, world happiness report 2023 के में भारत किस स्थान पर पहुँच गया है? तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत जो है वह 126वें नंबर पर पहुँच गया है। Option D 126 rank is the answer. Question number 96 है, 2023 विश्व प्रतिभा रैंकिंग में भारत 4 स्थान फिसलकर 56वें स्थान पर पहुँच गया। सूचकांक में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? तो विश्व प्रतिभा रैंकिंग में भारत जो है वो पहले 52 रैंक पे था, जो कि फिसलकर अब 56 रैंक पर आ गया, रैंक पर आ गया है। और इसी सूचकांक में पहले नंबर पर स्विट्जरलैंड देश है। Option C Switzerland is the answer. अब एमओयूज एंड एग्रीमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 97, हाल ही में किस राज्य सरकार ने रोपवे के लिए पोमा ग्रुप के साथ 2000 करोड़ रुपए का समझौता किया है? तो हाल ही में उत्तराखंड की राज्य सरकार ने रोपवे के लिए पोमा ग्रुप के साथ 2000 करोड़ रुपए का समझौता किया है। Option C Uttarakhand is the answer. Question number 98 देखते हैं, किस वैश्विक पीसी निर्माता ने भारतीय बाजार के लिए क्रोमबुक बनाने के लिए गूगल के साथ साझेदारी की? तो हाल ही में एचपी, जो कि एक वैश्विक पीसी निर्माता कंपनी है, उसने भारतीय बाजार के लिए क्रोमबुक बनाने के लिए गूगल, गूगल के साथ साझेदारी की है। Option B HP is the answer. Question number 99, हाल ही में किन दो संगठनों ने स्वच्छ नशीली दवाओं से मुक्त खेल पर सहयोग करने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो हाल ही में वाडा एंड डब्ल्यू एच ओ संगठनों ने स्वच्छ नशीली दवाओं से मुक्त खेल पर सहयोग करने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म तो सभी को पता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ वाडा का फुल फॉर्म है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। फिर से बता रहा हूं मैं, वाडा का full form world anti doping agency. Question number 100 है अब, भारत और किस देश ने घरेलू कार्ड योजना के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत और यूएई देश ने घरेलू कार्ड योजना के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। Option C UAE is the answer. अब स्टेट न्यूज से रिलेटेड क्वेश्चंस को देखेंगे हम। देश का पहला कार्टोग्राफिक म्यूजियम किस राज्य में बनाया गया है? तो देश का पहला कार्टोग्राफिक म्यूजियम उत्तराखंड में बनाया गया है। Option C Uttarakhand is the answer. Question number 102 है, भारत का कौन सा राज्य ई कैबिनेट प्रणाली शुरू करने वाला चौथा राज्य बना है? तो भारत का हाल ही में त्रिपुरा राज्य ई कैबिनेट प्रणाली शुरू करने वाला चौथा राज्य बन गया है। क्वेश्चन नंबर 103, मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य सरकार की नौकरी के पदों पर महिलाओं के लिए कितना आरक्षण देने की घोषणा की है? तो हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य सरकार की नौकरी के पदों पर महिलाओं को 35% का आरक्षण देने की घोषणा की है। Option three C sorry 35% is the answer.
क्वेश्चन नंबर 104 है, जम्मू और कश्मीर के कठुआ ज़िले के किस पारंपरिक शिल्प को हाल ही में भौगोलिक संकेत जीआई टैग मिला है? तो हाल ही में जम्मू और कश्मीर के बसौली पश्मीना, जो कि कठुआ ज़िले का एक पारंपरिक शिल्प है, उसे हाल ही में जीआई टैग मिला है। Option C Basohli pashmina is the answer. Question number 105 Punjab सरकार द्वारा राज्य को नशा मुक्त बनाने के लिए शुरू किए गए मिशन का नाम क्या है? तो पंजाब सरकार द्वारा राज्य को नशा मुक्त बनाने के लिए शुरू किए गए मिशन का नाम है मिशन होप इनिशिएटिव या Punjab hope initiative. Option B mission hope initiative is the answer. Next question 106 हाल ही में किस राज्य सरकार ने डिजिटल डॉक्टर क्लिनिक योजना की घोषणा की है? तो हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने डिजिटल डॉक्टर क्लिनिक योजना की घोषणा की है। Option B Uttar Pradesh is the answer. Question number 107 अब बैंकिंग एंड फाइनेंस से रिलेटेड क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस बैंक या वित्तीय संस्थान को गैर अनुपालन के लिए आरबीआई द्वारा दंडित किया गया है? तो हाल ही में आरबीएल बैंक लिमिटेड को चौसठ लाख रुपए का दंड, बजाज फाइनेंस लिमिटेड को 8.5 लाख रुपए का दंड और यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया को एक करोड़ रुपए का दंड आरबीआई ने लगाया है गैर अनुपालन के लिए। तो option D all of the above is the answer. Question number 108 है, भारतीय रिज़र्व बैंक ने हाल ही में 1 अप्रैल 2024 से प्रभावी अखिल भारतीय वित्तीय संस्थानों के लिए नए विवेकपूर्ण नियम जारी किए हैं। आरबीआई अधिनियम 1934 की किस धारा के तहत ये विनियम जारी किए गए हैं? तो भारतीय रिज़र्व बैंक ने हाल ही में 1 अप्रैल 2024 से प्रभावी अखिल भारतीय वित्तीय संस्थानों के लिए नए विवेकपूर्ण नियम जारी किए हैं। आरबीआई अधिनियम सेक्शन 45 एल के तहत ये विनियम जारी किए गए हैं। Option D section 45 L is the answer. Question number 109 देखते हैं। Online gaming, betting, casino gambling, horse riding और लॉटरी के लिए गुड्स एंड सर्विस टैक्स की दर क्या है? तो online gaming, betting, casino, gambling और हॉर्स राइडिंग और लॉटरी के लिए गुड्स एंड सर्विस टैक्स दर 28 प्रतिशत है। Option A 28 percent is the answer. Question number 110 देखते हैं अब। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस पर एचडीएफसी बैंक द्वारा पेश किए गए तीन नए डिजिटल भुगतान उत्पाद कौन से हैं? तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस पर एचडीएफसी बैंक द्वारा पेश किए गए तीन नए डिजिटल भुगतान उत्पाद हैं UPI one two three pay, UPI plug in service for merchant transaction and auto pay on QR codes. Option A UPI one two three pay, UPI plug in service for merchant transaction और auto pay on QR code is the answer.
वन, एक सौ दस क्वेश्चन हम अब कवर कर चुके हैं और कल से नया नया मंथ नवंबर शुरू होने वाला है। अगर आपको माइंड मैप के साथ current affairs के क्वेश्चन नवंबर के देखने हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप डेली बेसिस पे हमारे वीडियोस को देखते हैं तो आपको current affairs से रिलेटेड किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होने वाली है। क्वेश्चन नंबर 111 देखते हैं अब। इंडस इंडस इंड बैंक द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गए ग्राहक केंद्रित डिजिटल बैंकिंग ऐप का नाम क्या है? तो इंडस इंड बैंक द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गए ग्राहक केंद्रित डिजिटल बैंकिंग ऐप का नाम है Indi. Option D, Indi is the answer. Question number 112 है, फाइनेंशियल ईयर 2024 में भारत के लिए विश्व बैंक की वृद्धि का पूर्वानुमान क्या है? तो वित्त वर्ष 2024 में भारत के लिए विश्व बैंक की वृद्धि का पूर्वानुमान 6.3% है। Option D 6.3% is the answer. Question number 113 है, किस बैंक ने स्वर्ण बंधु नामक डोरस्टेप गोल्ड लोन सुविधा शुरू करने के लिए शाही बंधु के साथ साझेदारी की? तो हाल ही में कर्नाटका बैंक ने स्वर्ण बंधु नामक डोरस्टेप गोल्ड लोन सुविधा शुरू करने के लिए शाही बंधु के साथ साझेदारी की है। Option D Karnataka bank is the answer. Question number 114 है अब, न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना देशों के किस समूह द्वारा की गई है? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना जो है वो ब्रिक्स देशों द्वारा की गई है। Option B BRICS is the answer. Question number 115 है अब, उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक ने हाल ही में कार्डलेस कैश निकासी के लिए कौन सी सेवा शुरू की है? तो हाल ही में उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक ने inter operable cardless cash withdrawal की सेवा जो है वो शुरू की है कार्डलेस कैश निकासी के लिए। Option B inter operable cardless cash withdrawal ICCW is the answer. Question number 116 है अब, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने किस कंपनी के साथ सह ऋण साझेदारी की है? तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में ईसीएल फाइनेंस लिमिटेड के साथ सह ऋण साझेदारी की है। Option D ECL finance limited is the answer of this question. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 117। एक्सिस बैंक ने हाल ही में भारतीय एमएसएमईज के लिए क्या लॉन्च किया है? तो हाल ही में एक्सिस बैंक ने भारतीय एमएसएमईज के लिए NEO for business transaction plat NEO platform launch किया है बिजनेस ट्रांजैक्शन के लिए। यहाँ पर एमएसएमईज का फुल फॉर्म है micro small and medium enterprises. तो एक्सिस बैंक ने हाल ही में micro small and medium enterprises के लिए एनईओ ट्रांजैक्शन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। आगे बढ़ते हैं, अब समिट एंड कॉन्फ्रेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर 118 है जिसमें नई दिल्ली में आयोजित इंडिया एनर्जी समिट 2023 का उद्घाटन किसने किया? तो नई दिल्ली में आयोजित इंडिया एनर्जी समिट का उद्घाटन यूनियन मिनिस्टर आर के सिंह ने किया। Option D R K Singh is the answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 119, वैश्विक हल्दी सम्मेलन का पहला संस्करण कहाँ आयोजित किया गया था? तो वैश्विक हल्दी सम्मेलन का पहला संस्करण मुंबई में आयोजित किया गया था। Option D Mumbai is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 120, लखनऊ में आयोजित आयोजित स्थायी सलाहकार समिति की 28वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की, जिसमें 2047 तक विकसित आर्थिक स्थिति प्राप्त करने में एमएसएमईज की भूमिका पर जोर दिया गया? तो लखनऊ में आयोजित स्थायी सलाहकार समिति की 28वीं बैठक की अध्यक्षता स्वामीनाथन जानकी रमन ने की है, जिसमें 2047 तक विकसित आर्थिक स्थिति प्राप्त करने में एमएसएमईज की महत्वपूर्ण भूमिका पर जोर दिया गया है। Option D Swaminathan Janaki Raman is the answer of this question. Question number 121 देखते हैं अब। नई दिल्ली में आयोजित इंडिया स्टेम समिट 2023 के पांचवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया? तो नई दिल्ली में आयोजित इंडिया स्टेम समिट 2023 के पांचवें संस्करण का उद्घाटन श्री नितिन गडकरी जी ने किया। Option D Shri Nitin Gadkari is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 122, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब आईआईटी बॉम्बे में विकसित nano structured hard carbon fullerenes NCF द्वारा प्राप्त सौर थर्मल रूपांतरण दक्षता क्या है? तो आईआईटी बॉम्बे में विकसित nano structured hard carbon fullerenes द्वारा प्राप्त सौर थर्मल रूपांतरण दक्षता सतासी प्रतिशत है। Option A 87% is the answer. Question number 123 है, किस अंतरिक्ष यान ने नासा की ओर से सौर मंडल के सबसे छोटे ग्रह बुध की एक मनोरम छवि को कैप्चर किया और साझा किया? तो हाल ही में मैसेंजर, जो कि मैसेंजर अंतरिक्ष यान ने नासा की ओर से सौर मंडल के सबसे छोटे ग्रह बुध की एक मनोरम छवि को कैप्चर किया है और उसे साझा किया है। Option B messenger is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 124, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने किस मलेरिया वैक्सीन की सिफारिश की है जिसे ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा विकसित किया गया है? तो ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा विकसित की गई vaccine R twenty one matrix M की सिफारिश अभी विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने की है। तो option D R twenty one matrix M is the answer. Question number 125 है, किस कंपनी ने भारतीय वायुसेना में शामिल किए गए डोर्नियर do 228 विमान का निर्माण किया? तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कंपनी ने भारतीय वायुसेना में शामिल किए, किए गए डॉर्नियर डू 228 विमान का निर्माण किया है। Option D Hindustan Aeronautics Limited is the answer. Question number 126 है अब, गूगल ने हाल ही में भारत में एंड्रॉइड उपयोगकर्ताओं के लिए क्या पेश किया है? तो हाल ही में गूगल ने भारत में एंड्रॉइड उपयोगकर्ताओं के लिए अर्थक्वेक अलर्ट सिस्टम जो है वो पेश किया है। Option D earthquake alert system is the answer. अब फेयर एंड फेस्टिवल से रिलेटेड क्वेश्चन से आगे, भारत का पहला लाइट हाउस फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया था? तो भारत का पहला light house light house festival Goa में आयोजित किया गया। Option B Goa is the answer of this question. Question number 128 है अब, झारखंड में करम त्योहार मुख्य रूप से किसको समर्पित है? तो झारखंड में करम त्योहार मुख्य रूप से उनकी ट्राइबल्स की ट्रेडिशन को समर्पित है। Option D celebrating tribal traditions is the answer. Question number 129 है अब, झारखंड के जमशेदपुर में आदि महोत्सव राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव का उद्घाटन कौन करेगा? तो झारखंड के जमशेदपुर में आदि महोत्सव राष्ट्रीय जन जनजाति महोत्सव का उद्घाटन श्री अर्जुन मुंडा करेंगे। Option B Shri Arjun Munda is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130, आईसीसीआर द्वारा आयोजित इंडो लैटिन अमेरिकी संस्कृति महोत्सव का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया जा रहा गया था? तो आईसीसीआर द्वारा आयोजित इंडो लैटिन अमेरिकी संस्कृति महोत्सव का चौथा संस्करण जो है वो न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया था। Option B New Delhi is the answer. Question number 131 है अब, हॉर्नबिल फेस्टिवल 10 दिवसीय सांस्कृतिक उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो हॉर्नबिल फेस्टिवल जो कि एक 10 दिवसीय सांस्कृतिक सांस्कृतिक उत्सव है वो नागालैंड राज्य में मनाया जाता है। ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 132 है अब, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आयोजित तीन दिवसीय श्री अन्न महोत्सव का उद्देश्य क्या है? तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आयोजित तीन दिवसीय श्री अन्न महोत्सव का उद्देश्य है कि बाजरा के उपयोग को अधिक से अधिक बढ़ावा दिया जाए। To promote the use of millets, option D is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 133, हाल ही में क्लीन फेस्टिवल हेल्दी फेस्टिवल अभियान किसने शुरू किया? तो हाल ही में क्लीन फेस्टिवल हेल्दी फेस्टिवल अभियान उत्तर प्रदेश की सरकार ने शुरू किया है, जिसका मुख्य उद्देश्य है कि मंदिर परिसर के को और मंदिर परिसर के आसपास के एरिया को स्वच्छ बनाकर रखना।
क्वेश्चन नंबर 134 है अब, बथुकम्मा त्योहार भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो बथुकम्मा त्योहार भारत के तेलंगाना राज्य में मनाया जाता है। Option A Telangana is the answer. अब बुक्स एंड ऑथर्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। मैडम कमिश्नर पुस्तक किसने लिखी है? तो मैडम कमिश्नर पुस्तक जो है वो मीरा बोरवांकर ने लिखी है। Option B Meera Borwankar is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 136, हाल में प्रकाशित नेशन कॉलिंग बुक विमोचन किसने किया? तो हाल ही में प्रकाशित नेशन कॉलिंग बुक का विमोचन किरण रिजिजू ने किया है। Option B Kiren Rijiju is the answer. Question number 137 है अब, tales from the home of wags and wiggles पुस्तक किसने लिखी है? तो tales tales from the home of wags and wiggles नाम की पुस्तक जो है वो वी राघवन ने लिखी हुई है। Vijay Raghavan, option D is the answer. अगला क्वेश्चन है 138, book the book of life my dance with Buddha for success किसके द्वारा लिखी गई? तो the book of life my dance with Buddha for success जो है वो विवेक रंजन अग्निहोत्री द्वारा लिखी गई है। Option C Vivek Ranjan Agnihotri is the answer. अब इंपॉर्टेंट डेट से रिलेटेड क्वेश्चन है। विश्व छात्र दिवस 2023 की थीम क्या है? तो विश्व छात्र दिवस 2023 की थीम है fail, first attempt in learning. Option B first attempt in learning fail is the answer. Question number 140 है अब, भारतीय इतिहास में एक और महत्वपूर्ण नेता के रूप में गांधी जयंती के साथ 2 अक्टूबर को किसे मनाया जाता है? तो भारतीय इतिहास में एक और महत्वपूर्ण नेता के रूप में विख्यात लाल बहादुर शास्त्री की जयंती को भी गांधी जयंती के साथ 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। Option C Lal Bahadur Shastri is the answer. अगला क्वेश्चन है 141, विश्व फार्मासिस्ट दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व फार्मासिस्ट दिवस 25 सितंबर को मनाया जाता है। Option B 25 September is the answer. Question number 142 है, 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस के रूप में क्या मनाया जाता है? तो 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस के रूप में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है। Option A birth anniversary of Pandit Deendayal Upadhyay is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 143, विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस जो है वो 26 सितंबर को मनाया जाता है। Option B 26 September is the answer.
Question number 144 है, भगत सिंह की जयंती कब है? तो भगत सिंह की जयंती 28 सितंबर को मनाई जाती है। Option B 28 September is the answer. 145th question है, विश्व छात्र दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो विश्व छात्र दिवस 15 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है। Option D 15 October is the answer. Question number 146, गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 17 अक्टूबर को मनाया जाता है। Option A 17 October is the answer. Question number 147 है, विश्व सांख्यिकी दिवस 2023 कब मनाया जाता है? तो विश्व सांख्यिकी दिवस 2023 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। Option D 20 October is the answer. अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 148 है, हर साल पुलिस स्मरण स्मरणोत्सव दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल पुलिस स्मरणोत्सव दिवस 21 अक्टूबर को मनाया जाता है। Option A 21 October is the answer. अब डिफेंस से रिलेटेड कुछ न्यूज़ेस हैं। ब्रिटेन के वेल्स में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य अभ्यास 2023 कैम्ब्रियन पेट्रोल प्रतियोगिता में किस बल ने स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो ब्रिटेन के वेल्स में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य अभ्यास 2023 कैम्ब्रियन पेट्रोल प्रतियोगिता में इंडियन आर्मी ने स्वर्ण पदक हासिल किया है। Option C Indian army is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 150, नागा रेजिमेंट की तीसरी बटालियन को प्रेसिडेंट्स कलर्स किसने भेंट किया? तो नागा रेजिमेंट रेजिमेंट की तीसरी बटालियन को president colours general Manoj Pande ने भेंट किया। Option B general Manoj Pande is the answer of this question. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 151, युद्ध अभ्यास का 19वां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया था? तो युद्ध अभ्यास का 19वां संस्करण जो है वो फोर्ट वेनराइट अलास्का यूएसए में आयोजित किया गया था। Option D Fort Wainwright Alaska USA में युद्ध अभ्यास का 19वां संस्करण आयोजित किया गया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 152 है अब, भारतीय सेना प्रशिक्षण कमान ने अपना 33वां स्थापना दिवस कब मनाया? तो भारतीय सेना प्रशिक्षण कमान ने अपना 33वां स्थापना दिवस 1 अक्टूबर को मनाया है। Option C October 1 is the answer. Question number 153 है अब, संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीति 11 के 11वें संस्करण का स्थान क्या है? तो संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीति 11 के 11वें संस्करण का स्थान है fort sorry Umroi Meghalaya. Option D Umroi Meghalaya. ये संप्रीति 11 जो है ये भारत की सेना अरे और बांग्लादेश की सेना के बीच आयोजित किया गया था, जो कि उमरोई मेघालय में आयोजित किया गया।
भारतीय सेना द्वारा शुरू किए गए प्रोजेक्ट उद्भव का उद्देश्य क्या है? तो भारतीय सेना द्वारा शुरू किए गए प्रोजेक्ट उद्भव का उद्देश्य है to understand the ancient Indian heritage in statecraft, diplomacy, warcraft and grand strategy. Option C, to understand the ancient Indian heritage in statecraft, diplomacy, warcraft and grand strategy is the answer. 155th number question है अब, हाल ही में किस भारतीय संगठन ने भारतीय वायुसेना को लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस का पहला ट्रेनर संस्करण दिया है? तो हाल ही में हल मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने भारतीय संगठन, जो कि भारतीय संगठन है, उसने भारतीय वायुसेना को लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस का पहला ट्रेनर संस्करण दिया है। तो option C Hindustan Aeronautics Limited H A L is the answer. Question number 156 है अब, हाल ही में भारत और फ्रांस के बीच पांचवी वार्षिक रक्षा वार्ता कहाँ आयोजित की गई थी? तो भारत और फ्रांस के बीच पांचवी वार्षिक रक्षा वार्ता जो है वो पेरिस में आयोजित की गई थी। Option C Paris is the answer. अब Indian affairs and national news से रिलेटेड क्वेश्चन से आगे क्वेश्चन नंबर 157 है, जिसमें संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा किस राज्य के धोर्डो गांव को बेस्ट टूरिज्म विलेज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा गुजरात के धोर्डो गांव को बेस्ट टूरिज्म विलेज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो option B Gujarat Dhordo is the answer. अगला क्वेश्चन 158 क्वेश्चन नंबर है, भारत की पहली semi high speed regional rail सेवा का नाम क्या है? तो भारत की पहली semi high speed regional rail सेवा का नाम है RapidX. Option C RapidX is the answer. 159th question है, हाल ही में जूनिपर ट्री को किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? तो हाल ही में जूनिपर ट्री को लद्दाख, जो कि भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है, उसका राज्य वृक्ष घोषित किया गया है। Option D Ladakh is the answer. 160 number question है अब, किस मंत्रालय ने डिजिटल प्रतिस्पर्धा कानून पर समिति का गठन किया? तो डिजिटल प्रतिस्पर्धा कानून पर ministry of corporate corporate affairs ने समिति का गठन किया है। Option D ministry of corporate affairs is the answer. 161 question है, किस भारतीय ज्वेलरी ब्रांड ने मेटावर्स पर देश का पहला वर्चुअल ज्वेलरी शोरूम लॉन्च किया है? तो मेटावर्स पर देश का पहला jewellery showroom Senco gold and diamonds, जो कि एक भारतीय ब्रांड है, उसने लॉन्च किया है। तो option D Senco gold and diamonds is the answer.
क्वेश्चन नंबर 162 है, असम के किस गाँव को वर्ष 2023 के लिए भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गाँव के खिताब से नवाजा गया है? तो हाल ही में असम के विश्वनाथ घाट गाँव को 2023 के लिए भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गाँव के खिताब से नवाजा गया है। Option D Biswanath Ghat is the answer of this question. Question number एक है, किसान ए मित्र क्या है? तो किसान ए मित्र जो है वो एक एआई चैटबॉट है for PM Kisan scheme. Option C an AI chatbot for PM Kisan scheme is the answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 164, मध्य प्रदेश के सागर जिले में वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व को जोड़ने के साथ वर्तमान में भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं? तो मध्य प्रदेश के सागर जिले में वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व को जोड़ने के साथ वर्तमान में भारत में चौवन टाइगर रिजर्व हैं। Option B 54 tiger reserve is the answer. एक सौ पैंसठवां क्वेश्चन है, रेल दुर्घटनाओं में अनुग्रह राहत के संबंध में रेलवे बोर्ड ने हाल ही में क्या बदलाव किया है? तो रेल दुर्घटनाओं में अनुग्रह राहत के संबंध में रेलवे बोर्ड ने बदलाव किया है कि जो रिलीफ है उसको 10 गुना बढ़ा दिया है। Relief increased by 10 times. Option C increase relief by 10 times is the answer. 166 question है, सितंबर 2023 में संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के सदस्य के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ किसने ली? तो सितंबर 2023 में संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ जो है वो डॉक्टर दिनेश दास ने ली है। Option B doctor Dinesh Das is the answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 167 है। अब 2023 में पेटा ट्रेवल मार्ट के 46वें संस्करण की मेजबानी कौन सा शहर कर रहा है? तो 2023 में पेटा ट्रेवल मार्ट के 46वें संस्करण की मेजबानी न्यू दिल्ली शहर कर रहा है। Option D New Delhi is the answer of this question. 168 question है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 अक्टूबर 2023 को स्वच्छता पखवाड़ा स्वच्छता ही सेवा 2023 अभियान के हिस्से के रूप में किस कार्यक्रम का आह्वान किया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 अक्टूबर 2023 को स्वच्छता पखवाड़ा स्वच्छता ही सेवा 2023 अभियान के हिस्से में एक तारीख एक घंटा एक साथ कार्यक्रम का आह्वान किया था। ऑप्शन डी एक तारीख एक घंटा एक साथ is the answer of this question. 169th question है अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय प्राणी उद्यान द्वारा मनाए जाने वाले उनसत्तरवें वन्यजीव सप्ताह का विषय क्या है? तो राष्ट्रीय प्राणी उद्यान द्वारा मनाए जाने वाले उनसत्तरवें वन्यजीव सप्ताह का विषय है partnership for wildlife conservation. Option A partnership for wildlife conservation is the answer of this question. 170th question है अब, बावनवें जीएसटी परिषद के निर्णय के अनुसार माल और सेवा पर अपीलीय न्यायाधिकरण जीएसटेट के अध्यक्ष के लिए संशोधित अधिकतम आयु सीमा क्या है? तो बावनवें जीएसटी परिषद के निर्णय के अनुसार माल और सेवा कर अपीलीय न्यायाधिकरण के अध्यक्ष के लिए संशोधित अधिकतम आयु जो है वो सत्तर वर्ष है। पहले वो सड़सठ वर्ष थी, जो कि बढ़ाकर अब सत्तर वर्ष कर दी गई है। Option D seventy years is the answer. 171 question है अब, स्वायत्त निकाय मेरा युवा भारत का फोकस क्या है? तो मेरा युवा भारत का जो फोकस है वो है benefiting youth age between 15 to 29 years. 15 से 29 साल के बीच के युवाओं को इससे बेनिफिट पहुंचाना जो है वो मेरा युवा भारत का फोकस है। 172 नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण के अनुकूल और सक्रिय गतिशीलता को बढ़ावा देने के लिए भारत के पहले solar roof cycling track Healthway का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो पर्यावरण के अनुकूल और सक्रिय गतिशीलता को बढ़ावा देने के लिए भारत के पहले solar roof cycling track Healthway का उद्घाटन जो है वह हैदराबाद में किया गया था। Option D C sorry Hyderabad is the answer of this question. अगला क्वेश्चन देखते हैं 173 क्वेश्चन नंबर, भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातात्विक स्थल किस राज्य में स्थित है? तो भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातात्विक स्थल जो है वो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। Option A Tamil Nadu is the answer. एक सौ चौहत्तरवें क्वेश्चन है, एक सौ इकतालीसवीं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी की बैठक की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो एक सौ इकतालीसवीं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की बैठक की मेजबानी जो है वो इंडिया करेगा। Option D India is the answer of this question. 175 question है, कौन सा पुलिस स्टेशन विशेष रूप से महिलाओं के लिए आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला देश का पहला पुलिस स्टेशन बन गया है? तो हाल ही में महिला पुलिस स्टेशन भोपाल जो है वो विशेष रूप से महिलाओं के लिए जो है वो आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला देश का पहला पुलिस स्टेशन बन गया है। तो option D women's police station Bhopal is the answer. Business and economy से रिलेटेड क्वेश्चन है अब, उद्योग निकाय FICCI federation of Indian chambers of commerce and industry ने देश की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान लगाया है कि वित्त वर्ष 2023 से 24 में आर्थिक वृद्धि दर कितनी रहेगी। तो एफआईसीसीआई ने जो आर्थिक वृद्धि का अनुमान लगाया है उनके अनुसार वर्ष 2023 से 24 में आर्थिक वृद्धि दर भारत की 6.3% रहेगी। ऑप्शन ए 6.3% इज द आंसर.
178 क्वेश्चन है अब। हाल ही में विश्व बैंक ने 2023 से 24 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो विश्व बैंक ने भी 2023 से 24 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर जो है वो छह दशमलव तीन प्रतिशत या छह दशमलव तीस प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। Option B six point three percent is the answer. One hundred seventy nine question है, अगस्त 2023 में भारत के कोर सेक्टर की विकास दर क्या थी? तो भारत के कोर सेक्टर की विकास दर अगस्त 2023 में बारह दशमलव एक प्रतिशत थी। Option C 12.1 percent is the answer. Question number 180 है, 2023 में सितंबर तिमाही की सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाली मुद्रा के रूप में कौन सी मुद्रा उभरी है? तो 2023 में सितंबर तिमाही की सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाली मुद्रा के रूप में अफगानिस्तान की मुद्रा अफगानी उभरी है। ऑप्शन ए अफगानी मुद्रा is the answer. 181 question है, S and P global rating के अनुसार चालू वित्त वर्ष 2024 के लिए भारत का विकास पूर्वानुमान क्या है? तो S and P global rating के अनुसार चालू वित्त वर्ष 2024 के लिए भारत का विकास पूर्वानुमान पाँच दशमलव छह प्रतिशत है। Option D 5.6 percent is the answer. अगला क्वेश्चन है 182 क्वेश्चन नंबर, अक्टूबर दिसंबर 2023 तिमाही के लिए जनरल प्रोविडेंट फंड जीपीएफ बचत पर ब्याज दर क्या है? तो अक्टूबर से दिसंबर 2023 तिमाही के लिए जनरल प्रोविडेंट फंड बचत पर ब्याज दर जो है वो सात दशमलव एक प्रतिशत की है। Option A seven point one percent is the answer. Eighty one eighty three question है, पेयू के ग्लोबल सीईओ के रूप में किसे पदोन्नत किया गया है? तो पेयू के ग्लोबल सीईओ के रूप में अनिर्बान मुखर्जी को पदोन्नत किया गया है। Option A Anirban Mukherjee is the answer of this question number 184 question देखते हैं। वित्त वर्ष 2024 के लिए भारत के लिए विश्व बैंक की खुदरा मुद्रा स्फीति पूर्वान का पूर्वानुमान क्या है? तो वित्त वर्ष 2024 के लिए भारत के लिए विश्व बैंक की खुदरा मुद्रा स्फीति का पूर्वानुमान जो है वो पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत है। Option D 5.5 percent is the answer of this question. 185th question number है, फाइनेंशियल ईयर 2024 में भारत के लिए विश्व बैंक की जीडीपी वृद्धि का पूर्वानुमान क्या है? तो वित्त वर्ष 2024 में भारत के लिए विश्व बैंक की जीडीपी वृद्धि का पूर्वानुमान जो है वो छह दशमलव तीन प्रतिशत है। Option B 6.3 percent is the answer.
वन एटी सिक्स क्वेश्चन है, पूरे वर्ष के लक्ष्य के संबंध में वित्तीय वर्ष 2024 से 2023 से 24 में अप्रैल से अगस्त की अवधि के लिए भारत का राजकोषीय घाटा क्या है? तो पूरे वर्ष के लक्ष्य से संबंध के में वित्तीय वर्ष 2023 से 24 में भारत से अगस्त की, अप्रैल से अगस्त की अवधि के लिए भारत का राजकोषीय घाटा जो है वो 6.42 ट्रिलियन डॉलर्स का है, ट्रिलियन रुपीस का है सॉरी, जो कि 36 परसेंट है 7.87 ट्रिलियन रुपीस। तो option D rupees 6.42 trillion 36 percent of 7.87 trillion rupees. 187 question है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2024 में भारत के लिए संशोधित जीडीपी वृद्धि का पूर्वानुमान क्या है? तो वही अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के अनुसार जो है वो फाइनेंशियल ईयर 2024 में भारत के लिए संशोधित जीडीपी वृद्धि दर जो है तीन दशमलव छह दशमलव तीन प्रतिशत है। वन एटी एट क्वेश्चन है, सितंबर 2023 में भारत की खुदरा मुद्रा स्फीति दर क्या थी? तो सितंबर 2023 में भारत की खुदरा मुद्रा स्फीति दर जो थी वो 5.02 परसेंट थी। ऑप्शन ए पाँच दशमलव ज़ीरो दो प्रतिशत इज़ द आंसर. ऑबिचुरी से रिलेटेड क्वेश्चन है अब अगले अगला क्वेश्चन, हाल ही में आध्यात्मिक गुरु बंगारू अडिगलर का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो हाल ही में आध्यात्मिक गुरु बंगारू अडिगलर का निधन हो गया है, उन्हें 2019 वर्ष में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। Option D 2019 is the answer. उन्हें देश के लिए अध्यात्म की सेवा के लिए उन्हें यह सम्मान दिया गया था पद्मश्री 2019 में। क्वेश्चन नंबर 190 है, हैरी पॉटर फिल्मों में प्रोफेसर डम्बलडोर की भूमिका निभाने के लिए जाने जाने वाले प्रसिद्ध ब्रिटिश अभिनेता कौन थे और हाल ही में किसका निधन हो गया है? तो हैरी पॉटर फिल्म में प्रोफेसर डम्बलडोर की भूमिका निभाने वाले जो प्रसिद्ध अभिनेता थे वो थे माइकल गैम्बन, और माइकल गैम्बन का हाल ही में निधन हो गया है। क्वेश्चन नंबर 191 है अब, भारत की हरित क्रांति के जनक के रूप में जाने जाने वाले किसका हाल ही में निधन हो गया है? तो भारत की हरित क्रांति के जनक के रूप में जाने जाने वाले एम एस स्वामीनाथन का हाल ही में निधन हो गया है। Option D M S Swaminathan is the answer. 192 question number है, अमर अकबर एंथनी और नसीब जैसी फिल्मों में अपने काम के लिए जाने जाने वाले किस प्रतिष्ठित बॉलीवुड फिल्म लेखक का हाल ही में निधन हो गया है? तो प्रसिद्ध प्रतिष्ठित बॉलीवुड फ़िल्म लेखक प्रयागराज का हाल ही में निधन हो गया है, जो कि अमर अकबर एंथनी और नसीब जैसी फ़िल्मों में अपने काम के लिए जाने जाते थे। Option C, Prayagraj is the answer. 193 question number है। संस्कृत विद्वान डॉक्टर दयाभाई करुणा शंकर शास्त्री का हाल ही में निधन हो गया है। उन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो डॉक्टर संस्कृत विद्वान डॉक्टर दयाभाई करुणा शंकर शास्त्री, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उन्हें 2016 वर्ष में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। Option A 2016 is the answer. अब ये जो क्वेश्चंस हैं, इनके आंसर्स आप लोग को कमेंट बॉक्स में देने हैं। अगर आपने पूरे मंथ के करंट अफेयर अच्छे से पढ़े तो आपको इसके आंसर आसानी से पता होंगे। हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता लुई ग्लक का निधन हो गया है, उन्हें किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? एक बार बताता हूँ मैं क्वेश्चन। हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता लुई ग्लक का निधन हो गया है, उन्हें किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? क्वेश्चन नंबर 195 जो क्वेश्चन है, अब मर्जर से रिलेटेड क्वेश्चन है। Digital entertainment company Pocket Aces में किस कंपनी ने बहुसंख्यक हिस्सेदारी हासिल की? Digital inter entertainment company Pocket Aces में किस कंपनी ने बहुसंख्यक हिस्सेदारी हासिल की? लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 196 फेडरल बैंक में 9.7 प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल करने के लिए किस इकाई को आरबीआई की मंजूरी मिली है? फेडरल बैंक में 9.7 प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल करने के लिए किस इकाई को आरबीआई की मंजूरी मिली है? तो इतने क्वेश्चन से 196 क्वेश्चन के साथ आज का वीडियो खत्म होता है। आज के वीडियो के थ्रू आप लोगों ने अक्टूबर मंथ के जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे उन सभी का रिवीजन कर लिया है। जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आप हमारी डेली वीडियोस को देखते हैं तो आपको करंट अफेयर्स के क्वेश्चन माइंड मैप के साथ मिल जाएँगे। माइंड मैप आप लोगों के लिए बहुत यूजफुल है और आ, हम पाँच दिनों में आपको पूरे वीक के करंट अफेयर्स जो है प्रोवाइड कर देते हैं, जिससे आखिरी के दो दिनों में आपको उन्हें रिवाइज करने का या तो अपने दूसरे सब्जेक्ट्स पे भी ध्यान देने का टाइम मिल जाता है। तो अगर आपको वीडियो लाइक अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मिलते हैं एक नवंबर के करंट अफेयर्स के साथ कल।